नमस्कार, Manu Delsaria Classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे RRB NTPC का आपका रासायनिक विज्ञान है, उससे संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को, जिसमें सीरीज का यह पहला वीडियो है। इसमें अपना प्रथम क्वेश्चन है कि पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो पदार्थ का जो परमाणु सिद्धांत है वो दिया था डाल्टन ने। नेक्स्ट है कि कौन से दो आधारभूत बल दो न्यूट्रॉनों के बीच आकर्षक बल उपलब्ध करा सकते हैं? तो गुरुत्वीय और नाभिकीय। जब दो परमाणुओं के बीच आबद्ध बनता है तो प्रणाली की ऊर्जा क्या होती है? घटती है। नेक्स्ट है कि परमाणु तत्व संख्या उनतीस किससे संबंधित होता है? तो परमाणु जो तत्व संख्या उनतीस है वो डी ब्लॉक से संबंधित है। कैथोड किरण होती है इलेक्ट्रॉन की स्ट्रीम। नेक्स्ट है कि किसी तत्व के तुल्यांकी भार तथा संयोजकता का गुणनफल किसके बराबर होता है? तो वो होता है परमाणु भार के बराबर। नेक्स्ट है कि आणविक कक्षा का अभिविन्यास किससे नियंत्रित होता है? तो आणविक कक्षा का जो अभिविन्यास होता है वो चुंबकीय क्वांटम संख्या संख्या से नियंत्रित होता है। न्यूट्रॉन की खोज के लिए नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था? तो चैडविक को दिया गया था। नेक्स्ट है कि किसी तत्व को परमाणु का परमाणु क्रमांक सत्रह है और द्रव्यमान है छत्तीस, उसके न्यूक्लियस में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होगी? तो आंसर होगा उन्नीस। प्रोटॉन की समान संख्या वाले किंतु न्यूट्रॉन की भिन्न भिन्न संख्या वाले परमाणुओं को क्या कहते हैं? क्या है परमाणु में प्रोटॉन की संख्या तो समान है लेकिन न्यूट्रॉन क्या है? भिन्न भिन्न है, तो उन्हें कहेंगे समस्थानिक। उन तत्वों को क्या कहा जाता है जिनमें समान संख्या में प्रोटॉन हो और भिन्न संख्या में न्यूट्रॉन होते हैं, तो उन्हें समस्थानिक कहेंगे। समान परमाणु वाले न्यूक्लियॉइड को क्या कहा जाता है? तो समान परमाणु है उन उन न्यूक्लियॉइड को कहा जाएगा समस्थानिक। आवोगाद्रो संख्या का मान कितना होता है? तो छः पॉइंट जीरो टू थ्री गुणा एक हजार तेईस। किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है उसके न्यूक्लियस में प्रोटॉनों की संख्या के ऊपर निर्भर करता है कि वो परमाणु किस प्रकार का रासायनिक व्यवहार करेगा। परमाणु न्यूक्लियस बने होते हैं तो परमाणु जो न्यूक्लियस होता है वो प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों से बनता है। परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक कण हैं, तो तीन मौलिक कण होते हैं प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन मन के मिलके ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं? परमाणु। परमाणु किन किन तीन मौलिक कणों से बना है बना है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। एक परमाणु के तीन आधारभूत अवयव कौन से हैं? तो परमाणु के तीन आधारभूत तत्व प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। परमाणु क्रमांक ट्वेंटी वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा? तो पहले में टू, फिर एट, फिर एट, टू, ये है परमाणु क्रमांक ट्वेंटी वाले परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। एक सौ छह तत्व की खोज किसने की थी? तो सीबोर्ग ने की थी। उस यौगिक को चिन्हित कीजिए जिसमें आयनी सहसंयोजक तथा उपसहसंयोजक आबंध है, तो उसमें है N H four C L.
पुरानी किताबों का कागज भूरा किस कारण से होता है? क्योंकि उसमें सेलुलोज के कारण ऑक्सीकरण हो जाता है, इस वजह से। ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या होती है केवल ओ एफ टू में। K four N I C N four में निकल का ऑक्सीकरण नंबर क्या है? तो इसमें एन आई है, के फोर है, फिर फिर होल है, फिर एन आई, फिर capital hole C N four, तो इसमें एन आई है। एन आई में ऑक्सीकरण नंबर संख्या है शून्य। यदि एम जी सी बारह में एक million M G two plus ion है तो उसमें क्लोराइड आयन कितने होंगे? तो उसमें क्लोराइड आयन होंगे दो मिलियन। हीलियम परमाणु जब इलेक्ट्रॉन खोता है तब वह क्या बनाता है? तो परमाणु खोएगा तो वो धनात्मक हीलियम आयन बनाएगा। कार्बन के छः पॉइंट जीरो तेईस गुणा एक हज़ार बाईस परमाणुओं का भार कितना ग्राम होता है? तो एक पॉइंट दो ग्राम। द्रव्यमान संख्या किसका योग है? तो द्रव्यमान संख्या होती है प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों का योग। नेक्स्ट है कि एल्यूमिनियम किससे प्राप्त किया जाता है? तो बॉक्साइट से एल्यूमिनियम प्राप्त किया जाता है। विद्युत तापीय साधन के लिए तापीय घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सी है? तो वह धातु है नाइक्रोम। नेक्स्ट है कि अयस्क के ताप उपचार के प्रयोग को जिसमें गलाना और पकाना शामिल है क्या कहते हैं? तो उसे कहेंगे पायरोमेटालर्जी। एल्यूमिनियम का अयस्क होता है बॉक्साइट। पीतल में क्या होता है? तो पीतल में तांबा और जिंक होता है। पीतल किससे बनता है? तो तांबा और जिंक से पीतल बनता है। पेयजल में कॉपर का अधिकतम उन्मुक्त सांद्रण एम जी एल में है, तो एम जी अपॉन एल में कितना है? टू। पीतल किसकी मौजूदगी में निरंतर रहने से वायु में रंगहीन हो जाता है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड के निरंतर रहने से रंगहीन हो जाता है पीतल। कांच प्रचलित प्लास्टिक बनाने के लिए किस प्रकार के कांच का प्रयोग किया जाता है? तो रेशा कांच का प्रयोग होता है। तांबा किसके द्वारा शुद्ध होता है? तो विद्युत अपघटन से तांबे को शुद्ध किया जाता है। तरल अवस्था में पाई जाने वाली अधातु कौन सी है? तो तरल अवस्था में पाई जाती है लेकिन क्या है? अधातु है, तो उसका नाम है ब्रोमीन। धातुओं के पृष्ठ पर एक उपयुक्त तरंगदैर्ध्य का प्रकाश पड़ने पर इलेक्ट्रॉनों के उत्क्षेपण की घटना को क्या कहते हैं? तो इस परिघटना को कहा जाता है प्रकाश विद्युत प्रभाव। नेक्स्ट है कि मुद्रणालय में प्रयुक्त टाइप धातु किसके लिए एलॉय है? तो सीसा और एंटीमनी के लिए एलॉय है। तीव्र सीसा विषाक्त को प्लंबिज्म का कहा जाता है। तो प्लंबिज्म किसके किसे कहा जाता है? तीव्र सीसा तीव्र सीसा विषाक्त को कहा जाता है प्लम्बिज्म।
अमलगम मिश्र धातु है जिसमें आधार धातु है पारा। बेयर का अभिकर्मक क्या होता है? तो बेयर का अभिकर्मक होता है क्षारीय पोटेशियम परमैंगनेट। किसी विद्युत अपघट्य की असंलग्नता का स्तर किस पर निर्भर करता है? तो तनु तनुता पर निर्भर करता है। लोहे को जंग लगता है ऑक्सीकरण के कारण। लोहा धातु में जंग लगने के लिए वायु में इन दोनों की आवश्यकता होनी जरूरी होती है। तो ऑक्सीजन के साथ साथ में क्या होनी चाहिए? वायु में नमी होनी चाहिए, इस तभी क्या लगेगा? लोहा धातु में जंग लगती है। लोहे में जंग लगने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो ऑक्सीजन तथा जल दोनों की आवश्यकता होती है। लोहे में बहुत शीघ्र जंग कहाँ लगता है? तो समुद्र के जल में। जब लोहे में जंग लगती है तो उसका भार क्या होता है? बढ़ता है। लोहे में जंग लगना क्या है? एक रासायनिक परिवर्तन है। 18 कैरेट सोना में शुद्ध स्वर्ण का अनुपात कितना होता है? तो यदि 18 कैरेट सोना है तो उसमें शुद्ध सोने का है पिचहत्तर प्रतिशत। स्वर्ण की शुद्धता कैरेट में व्यक्त की जाती है तो स्वर्ण का शुद्धतम रूप होता है 24 कैरेट। धातुओं का राजा क्या है? सोना। बाजार में बिकने वाला मानक 18 कैरेट सोना होता है, बयासी भाग सोना होता है और 18 भाग अन्य धातु होता है। बर्तन बनाने में प्रयुक्त जर्मन सिल्वर एक मिश्र धातु है कॉपर, जिंक और निकल की। तो जर्मन सिल्वर बनाना है तो क्या क्या मिलाना पड़ेगा? कॉपर, जिंक और निकेल। जंग से बचाने के लिए लोहे से बने पानी के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने को क्या कहता क्या कहा जाता है? तो उसे कहते हैं हम यशदीकरण। जंग से बचाने के लिए लोहे में लोहे से बने पाइप के पाइपों पर जस्ते की परत चढ़ाने को कहते हैं यशदीकरण। यश यशद लेपन में लोहे पर किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। जिंक, जिसे हम जस्ता भी कहते हैं, का लेप लगा देने से लोहे में जंग नहीं लगता। इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? तो उसे कहते हैं जस्ता चढ़ाना। धातुओं का परा पराशुद्धिकरण किसके द्वारा किया जाता है? तो धातुओं का पराशुद्धिकरण है वो जोन मेल्टिंग के द्वारा किया जाता है। कांच होता है एक अतिशीतित द्रव होता है। ये आपके महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे, बाकी के पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you for watching.